आएगा सारा से तिला अरे पहले मनायो।
साथियों को सलाम, जोहार, जिंदाबाद। Ek Potlee Ret Ki एवं वाईपीपी के बैनर तले इस कहानी का वाचन जो रविन्द्रनाथ ठाकुर जी ने आज से लगभग सौ साल पहले लिखी थी। आज के संदर्भ में जिस तरह महिलाओं के साथ व्यवहार किया जा रहा है, यह बहुत ही प्रासंगिक कहानी है। समाज, साहित्य साहित्य, समाज, इन दोनों का आपस में बहुत बड़ा रिश्ता है। उसी के संदर्भ में मैं आज रविन्द्रनाथ टैगोर जी की स्त्री का पत्र पढ़ रहा हूँ। पूज्यवर, आज पंद्रह साल हुई हमारे ब्याह को। हम तब से साथ ही रहे, अब तक चिट्ठी लिखने का मौका ही नहीं मिला। तुम्हारे घर की मझली बहू जगन्नाथपुरी आई थी तीर्थ करने। आई तो जाना कि दुनिया और भगवान के साथ मेरा एक और नाता भी है, इसलिए आज चिट्ठी लिखने का साहस कर रही हूँ। इसे मझली बहू की चिट्ठी ना समझना। वह दिन याद आता है जब तुम लोग मुझे देखने आए थे। मुझे बारहवां साल लगा था। सुदूर गांव में हमारा घर था। पहुंचने में कितनी मुश्किल हुई तुम सबको। मेरे घर के लोग आवभगत करते करते हैरान हो गए। विदाई की करुण धुन गूंज उठी। मैं मझली बहू बनकर तुम्हारे घर आई। सभी औरतों ने नई दुल्हन को जांच परख कर देखा, सबको मानना पड़ा बहू बहुत सुंदर है। मैं सुंदर हूं यह तो तुम लोग जल्दी भूल गए, पर मुझ में बुद्धि है यह बात तुम लोग चाहकर भी न भूल सके। माँ कहती थी औरत के लिए तेज दिमाग भी एक बला है, लेकिन मैं क्या करूं, तुम लोगों ने उठते बैठते कहा यह बहुत तेज है। लोग बुरा भला कहते हैं सो कहते रहें, मैंने सब माफ कर दिया। मैं छिप छिप कर कविताएं लिखती थी। कविताएं थीं तो मामूली, लेकिन उनमें मेरी अपनी आवाज़ थी। वे कविताएं तुम्हारे रीत रिवाजों के बंधनों से आज़ाद थीं। मेरी नन्ही बेटी को छीनने के लिए मौत मेरे बहुत पास आई, उसे ले गई पर मुझे छोड़ गई। माँ बनने का दर्द मैंने उठाया, पर माँ कहलाने का सुख न पा सकी। इस हादसे को भी पार किया, फिर से जुट गई रोजमर्रा के कामकाज में। गाय भैंस सानी पानी में लगी रही। तुम्हारे घर का माहौल रूखा और घुटन भरा था। यह गाय भैंस ही मुझे अपने से लगते थे। इसी तरह शायद जीवन बीत जाता, आज का यह पत्र लिखा ही नहीं जाता। लेकिन अचानक मेरी गृहस्थी में जिंदगी का एक बीज आ गिरा। यह बीज जड़ पकड़ने लगा और गृहस्थी की पकड़ ढीली होने लगी। जेठानी जी की बहन बिंदु अपनी माँ के गुजरने पर हमारे घर आ गई। मैंने देखा तुम सभी परेशान थे।
जेठानी जी के पीहर की लड़की न रूपवती न धनवती। जेठानी दीदी इस समस्या को लेकर उलझ गई। एक तरफ़ बहन का प्यार तो एक तरफ़ ससुराल की नाराज़गी। अनाथ लड़की के साथ ऐसा रूखा बर्ताव होते देख मुझसे रहा न गया। मैंने बिंदु को अपने पास रख जगह दी। जेठानी दीदी ने चैन की सांस ली। गलती का बोझ मुझ पर आ पड़ा। पहले पहले मेरा स्नेह पाकर बिंदु सकुचाती रही, पर धीरे धीरे वह मुझे बहुत प्यार करने लगी। बिंदु ने प्रेम का विशाल सागर मुझ पर उड़ेल दिया। मुझे कोई इतना प्यार और सम्मान दे सकेगा, यह मैंने सोचा भी न था। बिंदु को जो प्यार दुलार मुझसे मिला, वह तुम लोगों को फूटी आँखों ने सुहाता। याद आता है वह दिन जब बाजू बंद गायब हुआ, बिंदु पर चोरी का इल्ज़ाम लगाने में तुम लोगों ने कोई कोर कसर नहीं रखी, पल भर की झिझक न हुई। बिंदु के बदन पर जरा सी लाल घमौरी क्या निकली, तुम लोग झट बोले चेचक आ गई। किसी इल्ज़ाम का सबूत न था, सबूत के लिए उसका बिंदु होना ही काफ़ी था। बिंदु बड़ी होने लगी, साथ साथ तुम लोगों की नाराज़गी भी बढ़ने लगी। जब लड़की को घर से निकालने की हर कोशिश नाकाम हुई, तब तुमने उसका ब्याह तय कर दिया। लड़के वाले लड़की देखने तक न आए। तुम लोगों ने कहा, ब्याह लड़के के घर से होगा, यही उनके घर का रिवाज है। सुनकर मेरा दिल कांप उठा। ब्याह के दिन तक बिंदु अपनी दीदी के पांव पकड़कर बोली, दीदी मुझे इस तरह मत निकालो, मैं तुम्हारी गौशाला में पड़ी रहूंगी, जो कहोगी मैं सो करूंगी। बेसहारा लड़की सशक्ति हुई मुझसे बोली, दीदी क्या मैं सचमुच अकेली हो गई हूँ? मैंने कहा, ना बिंदी ना, तुम्हारी जो भी दशा हो मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जेठानी दीदी की आंखों में मैंने कहा, ना बिंदी ना, तुम्हारी जो भी दशा हो मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जेठानी दीदी की आंखों में आंसू थे, उन्हें रोक कर बोली, बिंदिया याद रख, पति ही पत्नी का परमेश्वर है। तीन दिन हुए बिंदु के ब्याह को। सुबह गाय भैंस को देखने गौशाला में गई तो देखा एक कोने में पड़ी थी बिंदु। मुझे देख फफक कर रोने लगी। बिंदु ने कहा कि उसका पति पागल है, बेरहम सास और पागल पति से बचकर वह बड़ी मुश्किल से भागी है। गुस्से और घृणा से मेरे तन बदन में आग लग गई। मैं बोल उठी, इस तरह का धोखा भी भला कोई ब्याह है? तू मेरे पास ही रहेगी, देखूं तुझे कौन ले जाता है। तुम सबको मुझ पर बहुत गुस्सा आया। सब कहने लगे, बिंदु के ससुराल वाले उसे लेने आ पहुंचे। मुझे अपमान से बचाने के लिए बिंदु खुद ही उन लोगों के सामने आ खड़ी हुई। वे लोग बिंदु को ले गए। मेरा दिल दर्द से चीख उठा। मैं बिंदु को रोक न सकी। मैं समझ गई कि चाहे बिंदु मर भी जाए, वह अब कभी हमारी शरण में नहीं आएगी। तभी मैंने सुना कि बड़ी बुआ जी जगन्नाथपुरी तीर्थ करने आएंगी। मैंने कहा, मैं भी साथ जाऊंगी। मैंने अपने भाई शरद को बुला भेजा। उससे बोली, भाई अगली बुधवार मैं पुरी जाऊंगी, जैसे भी हो बिंदु को भी उसी गाड़ी में बिठाना होगा।
उसी दिन शाम को शरद लौट आया। उसका पीला चेहरा देखकर मैंने सीने पर सांप लौट गया। मैंने सवाल किया, उसे राजी नहीं कर पाए, उसकी ज़रूरत नहीं। बिंदु ने कल अपने आप को आग लगाकर आत्महत्या कर ली। शरत ने उत्तर दिया। मैं स्तब्ध रह गई। मैं तीर्थ करने जगन्नाथपुरी आई हूँ। बिंदु को यहाँ तक आने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन मेरे लिए यह ज़रूरी था। जिसे लोग दुख कष्ट कहते हैं, वह मेरे जीवन में नहीं था। तुम्हारे घर में खाने पीने की कमी कभी नहीं हुई। तुम्हारे बड़े भैया का चरित्र जैसा भी हो, तुम्हारे चरित्र में कोई खोट न था। मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन अब मैं लौट कर तुम्हारे घर नहीं आऊँगी। मैंने बिंदु को देखा, घर गृहस्थी में लिपटी औरत का परिचय मैं पा चुकी, अब मुझे उसकी ज़रूरत नहीं। मैं तुम्हारी चौखट लांघ चुकी, इस वक्त मैं अनंत नीले समुद्र के सामने खड़ी हूँ। तुम लोगों ने अपने रीत रिवाजों के पर्दे में मुझे बंद कर दिया था। न जाने कहाँ से बिंदु ने इस पर्दे के पीछे झांक कर मुझे देख लिया और उसी बिंदु की मौत ने हर पर्दा गिराकर मुझे आज़ाद किया। मझली बहू खत्म हुई। क्या तुम सोच रहे हो कि मैं अब बिंदु की तरह मरने चली हूँ? डरो मत, मैं तुम्हारे साथ ऐसा पुराना मजाक नहीं करूँगी। मीराबाई भी मेरी तरह औरत थी, उसके बंधन भी कम नहीं थे। उनसे मुक्ति पाने के लिए उसे आत्महत्या तो नहीं करनी पड़ी। मुझे अपने आप पर भरोसा है, मैं भी जी सकती हूँ, मैं जीऊँगी। तुम लोगों के आश्रय से मुक्त होकर। मृणाल। साथियों, या आज के संदर्भ में जिस परिस्थितियों में महिलाएं, औरतें, बच्चियां जी रही हैं, उसे प्रासंगिक समझते हुए यह कहानी आज भी उतनी ही महत्वपूर्ण है, महिलाओं के साथ हो रहे व्यवहार को लेकर। तो इस चैनल को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसके बेल आइकन को दबाइए, ताकि हम इस तरह की परिस्थितियों से संगठित होकर एक साथ आगे बढ़ सकें। तो ये यात्रा है सोहबत सितारों के संग की। मैं आप सब लगे लोगों को जिंदाबाद, सलाम, नमस्कार, जोहार कहते हुए वाईपीपी और Ek Potlee Ret Ki तरफ से अभिवादन करता हूँ। धन्यवाद।
सारा से तिला। अरे।